इस्राइल हमास जिद में दोनों खेमें बिल्कुल भी टस्ट से मताई हो रहे हैं एक दूसरे को हराने की जिद ने गाजा ही नहीं पूरे मिडल इस्ट में भूचा लाका रख दिया है गाजा तो पहले से ही तबाह हो गया है अब विरान खंधर में तबदील हो चुके इस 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 इलाके में इसराइली बलों और हमास लड़ाकों के बीच जबरदस्त गौरिला वार चिड़ा है जहां हमास के लड़ाके छिप कर इस्राइली सेना पर हमलावर हैं लड़ाके इमारतों के मलबे में छिप कर तो वहीं पेडों की ओड से घात लगाकर इस्राइली बलों पर जोरदार हमले कर रहे हैं पिछले कुछ हमलों में हमास लड़ाके गाजा में हावी दिखे हैं इस्राइली सेना के टैंकों और सैनिकों को निशाना बनाया जा रहा है। हमास के अलग-अलग मोर्चे में चलाय जा रहे आउपरेशनों से इस्राइली सेनाओं को बहुत नुकसान पहुंचा है। इस बीच फिलिस्तिनी इस्लामिक जिहाद की मिलिटरी विंग अल-कुर्स ब्रिगड ने सुजाया के परोस में आईडियफ पर हमला बोला इससे जुड़ा एक खतरनाग वीडियो फिटेज भी जारी किया गया है। जिसमें आईडियफ और हमास के लड़ाकों की आमने सामने क की भिड़न दिखाई गई है। इसके बाद प्रतिरोत के खुंखार लड़ा के एक इमारत में घुस्ते दिख रहे हैं जहाँ इसराइली बलों ने अपना ठीका ना पनाए हुआ था। इसके बाद कावरतोर तरीके से अंदादुन फारिंग होती है। फुटिज में इसराइली सेनिकों के चिलानी की आवाज ये सुनाई दी हमाज ने दावा किया कि इस हमले में आइडियाक की कई लोक मारे गए है। इसके लावा मुजाहिदीन आंदोलन की मिलिटरी विंग अलमुजाहिदीन ब्रिगेड ने गाजा में इसराइली सेनिकों के खिलाफ किये गए एहम स्नाइपर आपरेशनों का फुटेज जारी किया इसमें लडाकों के घात लगाकर सटीक हमलों का दावा किया गया इस दोरान इसराइल के सेनि मोर्चों को बड़ा नुकसान होने की बात सामने आई है वहीं अल-कासिन ब्रिगेड ने दावा किया कि उसके लडाकों ने अल-सुजाईया के परोस में बगदाद स्टीक में एक अल-यासिन 105 रॉकेट के साथ एक इसराइली मर्कवा 4 टैंक को मिशाना बनाया ऐसे में हमास के इन वीडियो से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि गाज़ा में इसराइली बलो को मजबूट टक कर मिल रही है गाज़ा का रण इसराइल के लिए इतना आसान नहीं है यही बज़ा है कि इसराइल का गाज़ा ऑपरेशन नो महीने से ज्यादा समय से चल रहा है इसराइल गाज़ा में हमास का पूरी तरीके से खात्मा नहीं कर पाई है डवा तो यह भी किया जाने लगा है कि हमास फिर से एक्टिव हो गया है गाजा के जिन जिन इलाकों को इस्राइली बरोन ने हमाज से मुक्त कराया था फिर से वहां जंगी हालाद बन गए है फिलिस्तिनी इस्लामिक जिहाद यानी पी आई जे के मिलिट्री विंग ने भी इस्राइल पर हमले का खुलासा किया है अलकुछ बरोन ने बताया कि उसके प्रतिरोज सेनानियों ने गाजा के दक्षर में नज्जारिम एक्सिस में इस्राइली सैनिको और सैनि वहानों पर मोर्टार गोले से हमला किया इसके अलावा ब्रिगेड ने गाजा के पुर्व में अल शुजाईया परोस में भारी मोटार गिबराज से इस्राइली सैनिको और उसके टैंकों को निशाना बनाया इसके अलावा लड़ाकों ने ग्रफा क्रॉसिंग गेट पर तरनात इस्राइली सैनिकों को मोटार के गोले से निशाना बना कर धेर किया वहीं अलक सा शहीद ब्रिगेट ने भी अपने तेवर दिखाते हुए इस्राइल पर भीचर कारवाई कर फिलिस्तिनी प्रतिरोत को लेकर अपनी एक जूटता दिखाई अलक सा शहीद ब्रिगेट के लड़ाकों ने दक्षणी गाजा के रफा शहर के उत्तर में फिलिस्तिनी मिस्र सीमा पर तैनात इस्राइली बलों और उनके सैन्ने वहानों पर मोटार गोले दागे